हाई एवरिवन वेलकम बैक टू माई चैनल फूरी नमस्ते आज मैं आई हूँ आपके लिए बची हुई रोटियों से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए तो चलिए फ्रेंड्स देखे मैंने क्या लिया हुआ है मैंने बची हुई दो रोटियां ले लिए फ्रेंड बीच में से दो पार्ट पहले कर लिए हैं और फिर इनके दो पार्ट और करूंगी ये देखिए दोनों रोटि के दो दो पार्ट हो गए हैं अब बीच में से एक एक पार्ट और करेंगे मतलब एक रोटि के चार पीस हमें करने हैं तो चलिए सभी रोटि के पीस कट कर लेत यह देखिए फ्रेंस इस रोटी का नाश्ता आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा आप मेरी वीडियो देखके जरूरी ट्राई करेंगे मैं गारंटी लेती हूं इस बात की तो चलिए रेस्पी शुरू करते हैं वीडियो में तक बने रहें तो सबसे पहले लेंगे उबले हु में बैश्कर लिया है फोक की मदद से अब बस इसमें कुछ मसाले डालने होंगे सबसे पहले डाल देंगे कट्य हुए हरी मिर्च मिर्च आप अपनी ऐक्षा नुसार जैसा चाहें वैसा डालें और ठरा धनिया डाल देंगे अब तोड़ा से जीरा डाल देंगे अब इसके चट मसाले ये टेस बहुत ही चटपटा आता है, तो friends, इस सब को mix कर लेंगे अच्छे से, mix करते हुए अच्छे से इसको अच्छे से मसाले में और आलू को mix करके, इस्मूद सा बिल्कुल बेश्ट बना लेंगे, तो देखिए आलू का मसाला तयार हो गया और एक तरफ में डख देंगे, अब ले लेंगे एक बोल, और बोल में डालेंगे आधा कटोरी के लगबग बेशन, तो चलिए कि मैं क्या बना रही हूं, बेशन में डालती हूं, थोड़ा सा अजवाइन, अजवाइन बहुत जड़ी होती बेशन के डाइजिस्ट करने के लिए, थोड़ा पानी डालते हूए, एक बेटर तयार करना हमें, तो चलिए इसको बना लेते हैं, देखिए भी काफी थिक है ये, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, एकदम से पानी नहीं डालें, अब देखिए, इसका स्मूथ बेटर बना करके बिल्कुल तयार कर लेंगे, ये देखिए, ना ये बहुत पतला है, और ना गाढ़ा है, ऐसे ही मीडियम फ्लो का हमें बेटर चाहिए, तो चलिए, आगे भढ़ते हैं रेस्पी में, अब ये रोटी के जो पीस कट किये थे हमने, इनको रख लेंगे, एक पीस उठाएंगे अपना, और जो आलू का मसाल बनाया था, इसको इस रोटी पर एक साइट से लगाएंगे, और देखिए, इसको एक साइट से लगाते हुए, रोटी को फोल्ड करेंगे, ट्रेंगल शेप में, देखिए, कितने अच्छे से ट्रेंगल शेप में ये फोल्ड हो गया है, तिकोने आकार में, और इसको चिप बनाईए friends, देखिए, कितनी आसानी सी आलू का मसाला इसमें पेश्ट हो जा रहा है, और इसी तरह बना करके ये पीस रख लेंगे, तो चलिए मैं सारी रोटियों के पीस बना लेती हूँ, friends देखिए, सारी रोटी मैंने इस तरह आलू लगा करके बना के पीस रख लिए, ये इपना नाश्ता तयार हो गया है, चलिए, देखिए, देख लीजे, कितनी आसानी से बन गया है ये, चलिए आगे बढ़ते हैं रेस्पी में, अब जला लेंगे गैस को, और रख देंगे एक पैन, तो पैन को अच्छे से गरम होने देंगे, अब पैन में डालेंगे ओल, त जायती हूं नाश्ते को, तो चलिए, अब ये जो बेसन का घोल तयार किया था, उसमें ये अपना नाश्ता एक एक पीस उठा करके डिप करेंगे और इसका बैटर धीरे से नीचे गिरा देंगे, एक्स्ट्रा जो बेसन है उसको नीचे गिरा देंगे, और बड़े आराम से धीरे धीरे गरम तेल में छोड़ते जाएंगे, देखिए, एक मैंने डाल दिया, मैं दूसरा भी उठा के डिप करती हूँ, और इसको भी डाल दूँगी, बड़े अराम से देखिए, ये बन रहा है, ये देखिए, चार पीस मैंने डाल दी है, एक साथ जादा पीस ना डा है, चलिए इस तरफ से उलटते पलटते इसको सेक लेंगे, हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है, ये नाश्ता बहुत ही करारा बनेगा, और किसी को पता नहीं चले कि रोटी से बनाया है, आप किसी को भी खिलाएंगे, अपने फ्रेंस को, महमानों को, या घर में बच्चों को, तो वो बता ही निसकेंगे, रोटी से ये नाश्ता तियार हुआ है, आप जब बनाएंगे, तब ही आप ये समझ पाएंगे, कितना टेस्टी बना है, चलिए फ्रेंस, ये सिख चुके हैं अच्छे से, गुल्डन ब्राउन हो गए हैं, तो इनको निकाल लेते एक एक करके, पिपर नैपकेन पे, जिससे एक्स्ट्रा ओयल है, वो भी इनका निकल जाए, ज्यादा ओयल फ्रेंस इन्होंने नहीं सोक किया है, बहुत अच्छे से बन के तियार हुएं, बिल्कुल करारे क्रिस्पी, मैं दूसरा बैच भी डाल ले रही हूँ, देखिए, अराम से बेशन में डिप करते हुए, और बेशन को नीचे गिरा देंगे, एक्स्ट्रा वाला जो होगा फ्रेंस, और अराम से इस्पून की हल्प से डालते जाएंगे, देखिए, उलट पुलट देंगे, जैसे पहला वाला बैच सेका था, वैसे ही मैं दूसरा भी सेक ले बहुत ही जल्दी, पांच-दस मिनट में फ्रेंस ये नाश्ता बनके तयार हो जाएगा, और देखिए, सभी को पसंद भी आएगा, मैं गरंटी से कहती हूँ, तो आप एक बार मेरे कहने से ये नाश्ता जरूर ट्राइ करें, बहुत ही टेस्टी है, चलिए फ्रेंस, नाश अब इसको आप मन चाही अपनी चटनी, कैचप जिससे भी सर्व करिये, मैंने कैचप रख दिया है, फ्रेंस, ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तयार हो गया है, जब बच्चे कभी कभी सबजी रोटी खाने से मना कर देते हैं, आप इस नाश्ते को बना के उनको दे वो फटा-फट से खा लेंगे, और बहुत तारीफ करेंगे आपकी, फ्रेंस, अगर आपको आज की रेस्पी मेरी पसंद आती हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, कॉमेंट कर दे, चैनल पे अगर पहली बार आए हो, तो प्लीज सस्क्राइब जरूर कर देखें फ्रेंस, मैं नाच्टे को कट करके आपको दिखा रही हूं, तोड़ करके हाँ से, ये देखें, अंदर की फिलिंग देखिए, कितनी गजब की है, मसाला आलू ये, और इसको डिप करिए, और खाईए, और अपने फ्रेंस, फेमली सभी को खिलाईए, फ्रेंस, अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद, बाई बाई